नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी में इकाई सात, सोच अपनी अपनी। इसका प्रकार एक वाद विवाद है। किसी विषय के पक्ष और विपक्ष में तर्क वितर्क सहित अपने विचारों को, विचारों की अभिव्यक्ति ही वाद विवाद है। वाद विवाद मौखिक भाव, भावाभिव्यक्ति का अत्यंत प्रभावशाली तथा महत्वपूर्ण रूप है। वाद विवाद में कोई एक विषय निर्धारित कर लिया जाता है। कुछ विद्यार्थी उस विषय के पक्ष में तथा कुछ विपक्ष में अपने अपने तर्क इकट्ठे करके कार्यक्रम के दिन श्रोताओं के सामने प्रस्तुत करते हैं। एक वक्ता पक्ष में अपने विचार रखता है तो दूसरा वक्ता विपक्ष में। इस प्रकार वक्ताओं को अपनी बात की पुष्टि तथा विपक्षी के कथन के खंडन का अवसर मिलता है। यहाँ पे दो चित्र दिए गए हैं। तो नीचे दिए गए चित्रों को ध्यान से देखिए, फिर उन पर आधारित प्रश्नों पर कक्षा में वाद विवाद करवाइए। तो यहाँ पे दो चित्र अलग अलग चित्र दिए गए हैं, एक गांव का है और एक शहर का है। तो इस आ, इसके नीचे प्रश्न दिए गए हैं कि दोनों चित्रों, पहला प्रश्न है कि दोनों चित्रों में क्या अंतर है। तो हमें दोनों चित्र दिखाई दे रहे हैं, तो इसमें अंतर क्या है? तो दोनों चित्रों में से एक चित्र गांव का और दूसरा नगर का है, यानी कि शहर का है। गांव के चित्र में नदी है, उसके घाटों पर नहाते, कपड़े धोते, पानी भरते और काम करते लोग हैं। गांव में कच्चे घर हैं, लोग मामूली कपड़े पहने हुए हैं, लेकिन गांव में बड़ी शांति का वातावरण है। और नगर के चित्र में चौड़ी और दो तरफा सड़क है, पक्के मकान है, सड़क पर वाहन चल रहे हैं, वाहनों के कारण शोर है, लोग आधुनिक वेशभूषा में हैं। दूसरा प्रश्न है कि गांव तथा नगर के जीवन में क्या अंतर है और तुम्हें कौन सा रुचिकर लगता है, क्यों? तो गांव में, गांव के जीवन में सादगी और सरलता है, किसी तरह की बनावट और तड़क भड़क नहीं है। लोग शांति से अपने अपने काम करते हैं, नदी कुएं का पानी पीते हैं, वे अपने खेतों में उगाया अनाज तथा ताज़ी सब्जियां खाते हैं। लोग कच्चे घरों में रहते हैं, पर उनका जीवन प्रकृति के बहुत नज़दीक होता है। और नगर के जीवन में तड़क भड़क और बनावट अधिक होती है। लोग आधुनिक और फैशनेबल कपड़े पहनते हैं, वे पक्के मकानों में रहते हैं, वे नल का पानी पीते हैं और बाजार से अनाज तथा फल सब्जी खरीद कर खाते हैं। नगर की सड़कों पर वाहनों का हमेशा शोर होता है। लोग दुकानों, बैंकों और दफ्तरों में काम करते हैं। नगर के जीवन में शांति नहीं होती, लोगों का जीवन प्रकृति से बहुत दूर होता है।
नगर के जीवन में अनेक दोष हैं, फिर भी मुझे यहाँ का जीवन ही पसंद है। यहाँ के लोग शिक्षित और प्रगतिशील होते हैं। नगर में अच्छे स्कूल और कॉलेज होते हैं, इसके कारण मनपसंद शैक्षणिक योग्यता प्राप्त की जा सकती है। अनेक संस्थाएँ, पुस्तकालय आदि व्यक्ति की योग्यता बढ़ाने में सहायक होते हैं। उन्नति के जितने अवसर नगर में हैं उतने गाँव में नहीं, इसीलिए मुझे नगरीय जीवन की नगरीय जीवन ही रुचिकर लगता है। तीसरा प्रश्न है, क्या तालाब का जल पीने के लिए योग्य है? यदि नहीं तो क्यों? तो इसका जवाब है कि तालाब का जल पीने के लिए योग्य नहीं होता, क्योंकि तालाब चारों ओर से बंद होता है, उसमें चारों ओर से बाहर की धूल मिट्टी गिरती है, पेड़ों के पत्ते गिरकर सड़ते रहते हैं, लोग तालाब के किनारे कपड़े धोते हैं और जानवरों को नहलाते हैं। यह सारी गंदगी तालाब के जल को दूषित कर देती है। यह दूषित जल पीने से हैजा, पैचिस आदि तरह तरह की जानलेवा बीमारियाँ होने की पूरी संभावना होती है, इसीलिए तालाब का जल पीने के योग्य नहीं होता। आगे नीचे दिए हुए मुद्दों के आधार पर विज्ञान वरदान या अभिशाप इस विषय के पक्ष एक पक्ष पर अपने विचार कारण सहित प्रस्तुत कीजिए। उसमें कुछ कंस में शब्द दिए गए हैं, प्रदूषण, बिजली, अंतरिक्ष की खोज, डॉक्टरी सुविधा, दूरभाष, कंप्यूटर, परमाणु बम, पिस्तौल, यातायात, ग्लोबल वार्मिंग। तो ये यह तो यह आपको खुद करना है। आगे है, कौन शक्तिशाली है, कलम या तलवार? अपने विचार कारण सहित बताइए। यह भी आपको ही करना है। यहाँ पे निम्नलिखित सामग्री पढ़िए और उसके आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बहुत दूर जन्म ले रहा है धरती जैसा ग्रह। नासा की दूरबीन ने दिखाई पृथ्वी के जन्म जैसी तस्वीरें। 424 प्रकाश वर्ष दूर है नया ग्रह। तो शिकागो एएफपी हमारी पृथ्वी से 424 प्रकाश वर्ष दूर दूर गर्म गर्दो गुबार के बाद धरती जैसा एक ग्रह आकर ग्रहण कर रहा है। वैज्ञानिकों के मुताबिक एक करोड़ से 1.6 करोड़ वर्ष को उम्र वाले इस ग्रह का सौरमंडल अभी मुश्किल से किशोरावस्था में है। लेकिन जॉन हॉपकिंस यूनिवर्सिटी की एप्लाइड फिजिक्स प्रयोगशाला के मुखिया कैरी सिस्से के मुताबिक यह पृथ्वी जैसा ग्रह के जन्म लेने की बिल्कुल सही अवस्था है।
इस सौरमंडल के दो तारों में से एक के इर्द गिर्द धूल की गहरी रिंग बन गई है। वैज्ञानिकों के मुताबिक यह रिंग सौरमंडल के बसने योग्य क्षेत्र में जमा हो रही है और एक दिन इस जगह पर धरती जैसा मिट्टी पत्थर से बना ग्रह जन्म लेगा, जिसमें पानी भी मौजूद होगा। शिष्य कहते हैं कि सूर्य जैसे तारों के चारों ओर धूल को ऐसी पट्टियों का जन्म लेना बहुत दुर्लभ घटना है और इसके बाहर की ओर बर्फीला बेल्ट से वह संभावना बनती है कि एक दिन इस ग्रह में पानी भी मौजूद होगा। उन्होंने कहा कि ग्रह का रूप ले रही धूल उन्हीं पदार्थों से बनी है जिनसे हमारी पृथ्वी के क्रस्ट व कोर का निर्माण हुआ है। शिष्य के अनुसार इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि एक दिन वहाँ धरती जैसा जीवन भी पनपे। उन्होंने कहा कि यह धरती के जन्म की घटना को दोबारा देखने जैसा अनुभव है। इस दुर्लभ ब्रह्मांडीय घटना की तस्वीरें नासा के स्पिट्जर स्पेस टेलीस्कोप्स ने उतारी है। वैज्ञानिकों के मुताबिक इन दृश्यों को धरती तक टेलीस्कोप तक पहुँचने में 424 वर्ष लग गए, लेकिन एक नए ग्रह के जीवन की तुलना में यह यह पल पलके झपकने जैसा है। उन्होंने बताया कि इस ग्रह को हमारी पृथ्वी जैसा रूप ग्रहण करने में अभी और 10 करोड़ साल लग सकते हैं। तो यहाँ पे प्रश्न दिए गए हैं। पहला प्रश्न है कि अंतरिक्ष की किस घटना से वैज्ञानिक उत्साहित है? तो इसका जवाब, वैज्ञानिक इस घटना से उत्साहित है कि अंतरिक्ष में पृथ्वी जैसा एक नया ग्रह जन्म ले रहा है। दूसरा है, पृथ्वी जैसा ग्रह बनने के लिए अंतरिक्ष में किस प्रकार की स्थिति होना आवश्यक है? तो पृथ्वी जैसा ग्रह बनने के लिए यह आवश्यक है कि अंतरिक्ष में पानी मौजूद हो, इसके साथ धूल मिट्टी की परत हो, ऐसी चट्टानें हो जिनसे पृथ्वी की ऊपरी परतों का निर्माण हुआ है। तीसरा है कि रेखा खींचकर सही जोड़ मिलाइए। तो पहला है 424 प्रकाश वर्ष, तो उसमें कौन सी जोड़ सही रहेगी? तो पृथ्वी से नए ग्रह की दूरी। दूसरा 1.6 करोड़ वर्ष, उसमें आएगा एक नए ग्रह की उम्र। तीसरा 10 करोड़ वर्ष, तो पूर्ण ग्रह बनने में लगने वाला समय। स्पिट्जर स्पेस, तो ये है नासा का टेलीस्कोप। और पांचवा कैरी सिस्से, वो जो है वैज्ञानिक। आगे है स्वाध्याय की उदाहरण के आधार पर उपसर्ग लगाकर शब्द पुनः लिखिए। तो पहला है कंस में दिए गए हैं वी, प्र, अ, दूर, अध, नीर और गैर। तो उदाहरण दिया है भिन्न तो क्या बनेगा? विभिन्न। दूसरा है देश तो क्या बनेगा? विदेश। पका तो अधपका। गम, दुर्गम। योग तो प्रयोग। जीव तो निर्जीव। बल, निर्बल। समझ, गैर समझ। सुविधा तो असुविधा और वांछित तो अवांछित। आगे का प्रश्न है कि उदाहरण के आधार पर प्रत्यय लगाकर शब्द पुनः लिखिए। कौन में दिए गए हैं कि ई, ता, इत और ईक। उदाहरण दिया है नियम, इत।
विदेश तो विदेशी, प्रकृति तो प्राकृतिक, पुत्र पुत्री, लापरवाह तो लापरवाही, चंचल तो चंचलता, यंत्र तो यांत्रिक, मानव तो मानवता और हंस तो हंसी। आगे का प्रश्न है प्रश्न तीन, चित्र के आधार पर काव्य की रचना कीजिए। यहाँ पे चित्र दिया गया है और दो पंक्तियाँ लिखी गई है, तो हमें आगे लिखना है कि घड़ी लगी दीवार पर टिक टिक कर तू चलती है, दिन हो चाहे रात हो, जाड़ा या बरसात हो, कभी नहीं तू रुकती है।